नमस्कार दोस्तों क्या हाल चाल आप सभी लोगों का उमीद करता हूं आप सभी लोग सही होंगे सो दोस्तों CRPF HCM and ASIS 10O 2022 की नोटिफिकेशन के अंदर CRPF ने तीन बड़े यहां पर बदलाव किये हैं अब कौन से हैं वो तीन बड़े बदलाव जानेंगे आज किस वीडियो में आपको करना क्या है वीडियो को एंट तक देखना है वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक सेर आप कर लेना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो चलिए फड़ा फट देखते हैं कि कौन से तीन बड़े बदलाव CRPF ने CRPF ASI STENO and HCM 2022 के नोटिफिकेशन के अंदर की है तो सबसे पहले तो यह एक जो नोटीस है जो CRPF ने आउट किये उसके बारे में हम देखते हैं Central Reserve Police Force Help Line Number यह दिया हुआ है वेबसाइट के बारे में बताए गया है उसके बाद आपका जो है सबजेक्ट Recruitment to fill up vacancies for the post of assistant sub-inspector STENO and head constable ministerial in CRPF examination 2022 आपका advertisement number दिया हुआ है अब हुआ क्या था यहाँ पर कहते हैं कि High Court की तरफ से एक judgment आया जिसके अंदर आपके 3 या 4 बच्चों ने आपका जो लोग है उन्होंने case किया था या कोई appeal डाली थी जिसके अंदर उनका जो age वाला issue था one time major के अंदर उनको upper age limit में उनको कुछ देना था उनको छूट वगेरा आपके जो notification है उसके अंदर change आपके आपर किये गए है अब change क्या क्या किये गए है एक पर वो भी देख लेते हैं तो part one के अंदर सबसे पहले part one के अंदर जो advertisement है उसके अंदर क्या कुछ चेंज किया गया है सबसे पहले क्या किया गया था last date for receipt of online application and online fee payment 21-23 पहले आपकी जो last date थी online application फिल करने की और जो आपके फीस पे करने की वो 21 थी लेकिन अब वो read की जाएगी 31-23, 31-23 मतलब की यहां पर 6 दिन आपके plus कर दिये गए है मतलब की जो पहले 25 तारीक को last date थी अब वो last date आपकी क्यब होगी 31-23 को आपकी मानी जाएगी ठीक है तो आपको यहां पर जादा time मिल गया है form को भरने के लिए दूसरा admit card जो है वो 15-23 को जो release किये जाने थे वो आपके अपके जाएंगे 15-23 को ही release किये जाएंगे उसके अंदर कोई भी change आपको देखने को नहीं मिलेगा इसके बाद computer जो यह है आपका base test है वो 22-28 फ़रवरी को उसकी date decide की गई थी और 22-28 फ़रवरी को ही उसकी जो date है वो यहां पर रखी जाएगी तो यहां पर जो change है mainly वो आपका किसके अंदर क्या गया है वो आपका क्या गया है सिर्फ notification के अंदर आपका जो date है वो यहां पर बढ़ा दी गई है आपकी 25 से अब 31 कर दी गई है बाकि जो admit card है exam की date है वो यहां पर आपकी same to same रखी गई है उसके बाद अगर मैं crucial date की बात करता हूं तो crucial date क्या होती है crucial date होती है last date किसी भी application form की तो पहले जो crucial date 25-2023 थी अब वो crucial date 31-2023 अब यहां पर एक benefit देखने को मिलता है अगर आपक 27 तारीक को ठीक है आपने 27 जनवरी को वो बनवाई है अब आप तो crucial date के बाद आपने यह बनवाई है तो आपकी valid नहीं होती लेकिन अब आपकी जो valid होगी वो 31-1 से पहले होनी चाहिए तो अगर ऐसे में जिसने भी 27-28 या 29 को भी बनवाई है या जो बनवाने वाले हैं अ अंदर भी आपका जो कुछ चेंज किया गया है वो भी अबर देख लेते हैं अब यहां पर है एज limit of candidate should be 1825 year as on closing date of receipt of application 25-1-2023 that is candidate should not born before 26-1-1998 और after 25-1-2005 तो पहले जो date थी आपकी जो age थी वो 18-25 साल आपकी जो है 18-25 साल आपकी जो है वो मांगी गई थी लेकिन जैसा कि म साल का जो है वो यहां पर क्या दिया जाए उनको रिलेक्शेशन दिया जाए तो केस जीतने की वज़े से अब यहां पर क्या किया जाएगा देखीगा एज limit of candidate should be 18-28 year जो 25 ती अब वो 28 मतलब पलस्तीन साल का जो आपका रिलेक्शेशन है वो यहां पर आपको दिया जा रह से पहले आपका जनम नी हो आना चीए और 31-25 से बाद आपका जनम नी हो आना चीए इनके बीच में आपकी जो उमर है वो 18-28 वर्ष जो है आपकी होनी चाहिए ठीक है तो जो केस था बेसिकली जिन बच्चों ने डाला थे है जिनने भी डाला था वो यही था कि हमें भी तीन साल की जो अपर लिमिट है वो जो अन्रिजर्व के लिए उनको वो दी जाए और उसी बेस के उपर ये दुबारा से नोटिफिकेशन के छे दिन बढ़ाए हैं ताकि आप सभी लोग जो भी फॉर्म को नहीं भर पाए थे 26 साल वाले सताइस साल वाले वो भी स्वर्म को फिल यहां पर कर सकते हैं ठीक है चलिए उसके बाद पैरा नंबर 10.3 के अंदर जो बदलाव किया गया है वो किया गया है तो पहले बताया गया था जो आपका पोर्टल है वो चार एक चार जन्वरी से 25 जन्वरी तक खुला रहेगा आप बताया जा रहा है कि आपका चार जन्वरी 2023 को खुला था और 31 जन्वरी 2023 को रात को 11 बज कर 55 मिनट के उपर आपका जो है वो यहां पर क्लोज किया जाएगा the detailed term and condition and other eligibility criteria mentioned in advertisement dated 31 12 2022 जो है वो क्या हंगे unchanged होंगे the original advertisement dated 31 12 2022 is available on crpf website crpf.gov.in कह रहा है कि इन तीन points के अलावा जो आपकी age हो गई आपकी notification के date में जो भडोतरी की गई है वो हो गई है और इसके अलावा जो portal आपका खुला रहेगा ये इन तीनों के अलावा कोई भी change notification में नहीं किया गया है वो same to same है सिर्फ इन तीन change को यहां पर new किया गया है सो तीन change किया है एवर फटा फट मैं आपको यहां पर बता देता हूँ चलिए पहला change ये है जो 25 जनवरी आपकी last तारिक थी अब वो कितनी हो गई है 31 जनवरी ठीक है दूसरा दूसरा चेन था 18 से 25 साल के बच्चे फोम भर सकते थे अब 18 से 28 वर्स के बच्चे फोम को भर सकते हैं और तीसरा है पहले 25 जनवरी को रात को 11.05 तक आपका पोर्टल खुलना था और अब 31 जनवरी तक रात को 11.25 तक आपका जो पोर्टल है वो फोम भरने के लिए open रहेगा ठीक है तो यह चीजें हैं जो तीन बदलाव यहां पर के गए हैं इसके बाद जो भी सारे बदलाव है वो unchanged है कोई भी बदलाव उसके अंदर नहीं किया गया है ठीक है टी जो मुझ नमस्कार